प्रदेश सरकार विवस्था परिवर्तन से आत्मनिर्भर हिमाचल प्रदेश बनाने का सपना कर रही है साकार वाधा किया वाधा निभाया 15 माह में 5 गरंटियां पूरी पहली कैबिनेट में OPS को मंजूरी प्रदान कर पहली गारंटी को पूरा किया 1,36,000 करमचारियों की आस हुई पूरी दूसरी गारंटी को पूरा कर इंदिरा गांधी प्यारी बहना महिला सुकसमान निधी योजना की अंतरगत 18 वर्ष से अधिक उम्र की पात्र महिलाओं को हर महीनी दिये जा रहे 1500 रुपए लगभग 2,37,000 अन्यमहिलाओं की मासिक पैंशन भी 1150 रुपए से बढ़ा कर 1500 रुपए की 680 करोर रुपए की राजीव गांधी स्टार्टप योजना की शुरुवात कर तीसरी गारंटी के अंतरगत इटेक्सी खरीदने और नीजी भूमी पर सोलर पैनल लगाने के लिए 50 प्रतिशत अनुदान राजीव गांधी स्टार्टप योजना की तीसरे चरण में किसानों को प्राकृतिक हेती से जोड़ा जाएगा चौथी गारंटी के रूप में प्रदेश के सभी सरकारी स्कूलों में इस शेक्ष्णिक सत्र से पहली कक्षा से अंग्रेजी माध्यम आरंभ किया गया है शिक्षा में गुणात्मक सुधार के लिए हर विधान सभाक शेत्र में हो रहा राजीव गांधी डे बोर्डिंग स्कूल का निर्माद स्कूलों में बहतर संसादन जुटाने के उदेश्य से स्कूलों के क्लस्टर बनाए है डॉक्टर वाईयस परमार विध्यार्थी रिण योजना आरंभकर विध्यार्थियों को एक प्रतीशत ब्याज पर 20 लाग रुपे तक के रिण का प्रावधान है पांचवी गारंटी के रूप में गाय का दूध 45 रुपे और भैंस का दूध 55 रुपे प्रती लीटर की दर से खरीदा जा रहा है दूध खरीद पर नियूनतम समर्थन मुल्य देने वाला हिमाचल देश का पहला राज्य बना किसानों के लिए देश में पहली बार प्राकृतिक खेती से उत्तपन गेहूं और मक्की की खरीद को प्रोच्साहन दिया जा रहा है गेहूं के लिए 40 रुपे और मक्की के लिए 30 रुपे प्रती किलोग्राम नियूनतम समर्थन मुल्य निर्धारित किया गया मंडी मध्यस्ता योजना के तहट सेब, किन्नू, माल्टा, संत्रा और आम की खरीद 12 रुपे प्रती किलोग्राम और गलगल की खरीद 10 रुपे प्रती किलोग्राम की दर्से करने का नेने लिया सूचना एवं जनसंपर्ग विभाग हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा जनहित में जारी बताया कि आज मंदिर में विश्वकर्मा दिवस बड़ी धूमधाम की साथ मनाय जा रहा है यहां भारी संक्या में शहर की सभी वर्कों के लोग नत्मस तक होने पहुँच रही है मंदिर में ध्वजा रोहन हावन के अग्य एवं पूजा अर्चुना समित विशाल भंडारे का आयजन किया गया है उन्होंने बताया कि दिपावली के एक दिन बाद विश्वकर्मा दिवस मनाय जाता है इसको हम बड़ी धूमधामसे मनाते हैं कूल शहर का इसमें बड़ा योगदान रहता है और इसमें हम पहले जन्डार्सम होती है उसके बाद हवन होता है हवन के बाद प्रशाद जो है वित्रन किये जाता है उसके बाद भंडारा टूट भंडारा जो है वो बरताया जाता है तो यहां पे पूरा शहर पूरा एरिया जो है इसमें बहुत बढ़ चड़ के भाग लेता है जो हमारे ब्रहमन लोग हैं ब्रहमन हमारे जैंव हैं उन्हें ने बताया कि ये जो शुब है ये तो है दो तारीक को ही विश्परमणे दिवाली एक को है तेकिर कई पड़तों के अपने अपने मत है क्यों के जंत्रियां जो है तो इसके लेखक जो है कई है तो कई सब लेखको हमने दिवाली कल मनाई और आज हमारा विश्पर मनाई तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें